एवरीवन, और आज हम UP स्पेशल कवर करेंगे। लेकिन पहला क्वेश्चन ये कि क्या UP स्पेशल सच में इतना इम्पोर्टेंट है या सिर्फ आपका समय लगाया जा रहा है? तो ये प्रश्न पूछने से पहले आप UP स्पेशल में पहले ये ध्यान दो, क्या ये इम्पोर्टेंट है? क्या UP स्पेशल से इतने प्रश्न आते हैं कि इसमें को इसको बहुत ध्यान से कवर करना चाहिए? तो ध्यान दो, अगर हम प्रीवियस कम से कम फाइव इयर्स का जो क्वेश्चन पैटर्न है उनको ऑब्जर्व करें तो डायरेक्ट UP से डायरेक्ट UP से जो क्वेश्चन आते हैं उनकी संख्या है फाइव टू सिक्स। तो क्या फाइव टू सिक्स क्वेश्चन के लिए दो से तीन घंटे समय लगाया जाना चाहिए इस समय? जी नहीं। और बात समझो, अगर हम UP से के करंट अफेयर्स को ऐड कर लें जो कि इस मैगजीन में कवर होंगे तो आपके करीब फाइव क्वेश्चन और बढ़ जाते हैं। UP के सब्जेक्टिव एरियाज यानी कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, अगर हम ये ऐड कर लें तो नियरली फाइव टू सिक्स क्वेश्चन और बढ़ जाते हैं। यहाँ से फाइव टू सिक्स क्वेश्चन और बढ़ जाते हैं। एक बहुत सिग्निफिकेंट एरिया है UP की इकोनॉमी, जिसमें UP का बजट और जो इकोनॉमिक डेटा है, इससे अगर हम क्वेश्चन ऐड करें तो करीब करीब थ्री क्वेश्चंस और ऐड हो जाते हैं। तो टोटल कितने क्वेश्चन हो गए? Five plus five plus five plus three, यानी कि एटीन क्वेश्चंस। ये एटीन क्वेश्चंस वो क्वेश्चंस हैं जो डेडिकेटेड तौर पर इस मैगजीन से आप कवर करेंगे। एक बात और, क्या बात यहाँ पे समाप्त हो जाती है? जी नहीं। कई सारे क्वेश्चन जो फ्रीडम स्ट्रगल के हैं, जो गवर्नेंस के हैं, जो सोशल इश्यूज़ के हैं, जो आपको लगता है कि जो आपका जनरल करंट अफेयर्स होता है वो वहाँ से कवर हो जाएगा, लेकिन वो सत्य नहीं है। क्यों? जब कोई माइन्यूट डिटेल पे UP का कोई ऐसा फैक्ट जो सोशल इश्यू, गवर्नेंस या हिस्ट्री या कल्चर का होता है, जिसे आप अपने रूटीन सब्जेक्ट का पार्ट मानते हैं, तो वहाँ से वो कवर नहीं होता। भले आपको लगता है कि फ्रीडम स्ट्रगल जो स्पेक्ट्रम में दिया हुआ है, जो बिपन चंद्रा में दिया हुआ है, और वो जो UP स्पेशल में आप कर रहे हो, वो सब एक बातें हैं, वो सत्य नहीं है। जब आप UP स्पेशल में उस आस्पेक्ट को कवर करते हो तो आपको ये पता चलता है कि ये सब्जेक्ट मैटर UP स्पेशल का है, तभी ये आपको यहाँ पे आसानी से कवर हो रहा है। अगर आप स्पेक्ट्रम में कवर करने जाओगे तो देयर इज़ ह्यूज चांसेस कि वो फैक्ट आपको वहाँ पे नहीं मिलेंगे।
So welcome all of you at the Conceptual IAS UP special के इस सेशन में आप सभी का स्वागत है। और हम लोग 2024 की इस मैगजीन की हेल्प से UP स्पेशल कवर करने वाले हैं। इसके अलावा किसी भी प्रकार के डाउट के लिए, किसी भी प्रकार के डाउट के लिए आप हमारे व्हाट्सअप, जिसका नंबर है double eight double nine seven zero seven five seven zero पे कांटेक्ट करो। हाँ, पब्लिकली टेलीग्राम में कोई भी मैगजीन शेयर करना ये अपने आप में वायलेशन ऑफ कॉपीराइट है, but one to one share किया जा सकता है, लॉज हमें इसके परमिशन देते हैं। तो व्हाट्सअप पे आप कांटेक्ट करो, पीडीएफ वगैरह या किसी भी तरह की। अगर आपका प्रीलिम्स निकालने में कोई प्रॉब्लम आती है तो आने वाले 40 डेज़ को किस तरह से ऑर्गेनाइज करोगे, 40 डेज़ को किस तरह से ऑर्गेनाइज करोगे, इससे रिलेटेड जो भी प्लान्स एंड प्रोसीजर आपको फॉलो करनी चाहिए, आप उन सभी प्रकार के हेल्प के लिए दी कॉन्सेप्चुअल ias को फॉलो कर सकते हैं। चलो इस सेशन को शुरू करते हैं, ठीक है। अभी तो ये मैगजीन हम लोग टू पार्ट्स में कवर कर लेंगे, ठीक है, टू पार्ट्स में। ये उसका पहला पार्ट है, फर्स्ट पार्ट आउट ऑफ टू, और ये सारे टॉपिक हैं जिनको हम आज कवर करने की कोशिश करेंगे। जनरल फैक्ट, भौतिक, उत्तर प्रदेश की जलवायु, मिट्टी, नदियाँ, विद्युत परियोजनाएं, वन, वनस्पतियाँ, वन्यजीव और ढेर सारे टॉपिक यहाँ पे दिए हुए हैं। खनिज संसाधन, उद्योग, पशुपालन, दुग्ध, जनजातियाँ, परिवहन, संचार, सभी कुछ, ये सब हम आज कवर करने की कोशिश करेंगे। सो मैगजीन मार्केट में अवेलेबल है, आप लोग वहाँ से लेके इसको साथ में पढ़ सकते हैं। इस लेक्चर को अगर आप एक से दो बार देखोगे तो निश्चित तौर पर आपकी प्रिपरेशन में जो क्वेश्चंस का इंक्रीमेंट होगा, जो क्वेश्चन का इंक्रीमेंट होगा, हम ये कह सकते हैं कि अगर आप पहले 18 से 20 क्वेश्चन के सामने 8 से 10 क्वेश्चन गलत करते थे तो आपकी एक्यूरेसी इन केस अगर वो क्वेश्चन इस मैगजीन से आते हैं तो वो 17 टू 18 के आसपास पहुंच जाएगी। मतलब नियरली 95% से 99% तक आप अपनी एक्यूरेसी को बढ़ा सकते हैं विदाउट मेकिंग एनी डिले। आइए कुछ फैक्चुअल एस्पेक्ट सबसे पहले कवर करते हैं। तो उत्तर प्रदेश के बारे में जो जनरल फैक्ट है सबसे पहले वहाँ पे देखेंगे कि UP यानी कि उत्तर प्रदेश, जिसको बहुत ही पॉपुलर छोटा सा नाम है UP, भारत का सीमांत राज्य है। सीमांत उस राज्य को कहते हैं जिसकी, जिसका बॉर्डर किसी न किसी, किसी न किसी फॉरेन कंट्री से मिलता है, जिसकी उत्तरी सीमा नेपाल को टच करती है और उत्तराखंड के गठन के पूर्व इसकी सीमा चीन और तिब्बत क्षेत्र से भी जुड़ी थी, बट अब नहीं है। ये जानना ज़्यादा ज़रूरी है। अब चाइना से टच नहीं करता। प्राकृतिक रूप से उत्तर प्रदेश हिमालय की शिवालिक श्रेणियाँ, दक्षिण पश्चिम एवं दक्षिण में यमुना नदी, विंध्य क्षेत्र तथा पूर्व में गंडक नदी, इस तरह से बंधा हुआ है। इतने ज्योग्राफिकल फीचर आप याद रखेंगे। शिवालिक श्रेणियाँ उत्तर में, पश्चिम में, दक्षिण पश्चिम एवं दक्षिण में यमुना नदी, विंध्या श्रेणियाँ और साथ में गंडक नदी, ये यूपी के बॉर्डर को बनाती हैं। आपको पता है मुख्यमंत्री आदित्यनाथ जी हैं और गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल जी। राजकीय भाषा पहला तो आपको पता है, दूसरे पे ध्यान दो, उर्दू। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में क्रमशः इन राज्यों के बाद चौथा स्थान है। तो पहले नंबर पर राजस्थान, दूसरे में मध्य प्रदेश, तीसरे में महाराष्ट्र और चौथा में, चौथे में हमारा उत्तर प्रदेश आता है। ठीक है, कुछ और फैक्ट देखेंगे फिर नीचे वापस आते हैं। तो राजकीय प्रतीक कौन कौन से हैं? यूपी दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर प्रदेश दिवस 24 जनवरी को। राजकीय चिन्ह मछली, सॉरी मछलियाँ कितनी हैं, ध्यान से देख लीजिए।
और यदि आप UPSC सिर्फ एक अटेम्प्ट में क्लियर करना चाहते हैं तो आपको ये पांचों चरण एक साथ फॉलो किया करने चाहिए, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है पाठ्यक्रम का रणनीतिक कवरेज एंड दूसरा है वैज्ञानिक revision, the Hindu newspaper topic wise MCQ solve करना एंड टॉपिक वाइज उत्तर लेखन। तो हम इस सेशन में आपको एडवाइस करते हैं कि आप सबसे पहले मेंस 500 प्रोग्राम के साथ अपनी प्रिपरेशन को स्ट्रेंथन करो और इसमें टॉपिक वाइज आंसर राइटिंग करो। पूरे 100 पेपर मिलेंगे, प्लस 20 एसेस मिलेंगे, निबंध मिलेंगे और ये सारे पेपर पूरे 100 के 100 पेपर सेक्शन वाइज होंगे, टॉपिक वाइज होंगे, विषयवार होंगे। इसके माध्यम से आपका कोई भी एरिया छूटता नहीं है, आपकी प्रिपरेशन में वो गहराई आती है और आपका सिलेक्शन होता है। Thank you.
तीर धनुष कितना है? एक। यहाँ पे ये तीर धनुष है ना, और ये दो मछलियाँ हैं, ये है। राजकीय मीन मछली कौन सी है? तो चिताला। और राजकीय जलीय जीव गैंजेटिक डॉल्फिन, गैंजेटिक डॉल्फिन, ठीक है। राजकीय पुष्प पलास। राजकीय पक्षी सारस या क्रौंच। राजकीय वृक्ष अशोक या सीता अशोक। राजकीय पशु बारहसिंगा। कुछ भौगोलिक परिदृश्य और समझते हैं। जो पूर्वी देशांतर है वो उत्तर प्रदेश की सीमा को निर्धारित करता है 77 डिग्री एंड 30 मिनट से लेकर 84 डिग्री एंड 39 मिनट के बीच में। यूपी की ज्योग्राफी 23 डिग्री 52 मिनट नॉर्थ और 31 डिग्री एंड 28 मिनट उत्तरी यानी कि नॉर्थ। तो ये नॉर्थ और ईस्ट, देखो यहाँ से हमें ईस्ट मिलता है और यहाँ से नॉर्थ मिलता है, ये नॉर्थ। तो नदर्न हेमिस्फीयर में ईस्टर्न, ईस्टर्न देशांतर का हिस्सा है उत्तर प्रदेश। इसकी लोकेशन कहाँ पे है? नॉर्थ ईस्ट में। इतनी बात हमें पता होना चाहिए। वर्ल्ड के ग्लोब के हिसाब, सॉरी ग्लोब के हिसाब से यूपी की लोकेशन है नॉर्थ ईस्ट में। भौगोलिक क्षेत्रफल, इसे ध्यान से देखिए, दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर, ठीक है। और भारत का जो कुल भौगोलिक क्षेत्र है वो बत्तीस लाख सत्ताईस हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। उसका उत्तर प्रदेश सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत क्षेत्रफल शेयर करता है। प्रदेश की लंबाई 650 किलोमीटर पूर्व से पश्चिम की ओर ज़्यादा है, ठीक है। इजी है तब ये सब समझना। कुल अक्षांशीय विस्तार seven degree and thirty six minute है। तो ये हमें कैसे पता चलता है अक्षांशीय विस्तार? और तो देखो, आप 31 डिग्री 28 मिनट में 23 डिग्री 52 मिनट माइनस करो, ठीक, तो आपका ये अक्षांशीय विस्तार आ जाएगा 7 डिग्री 36 मिनट। उसी तरह ये देशांतर को 84 39 में 77 30 को माइनस करेंगे तो ये देशांतरी विस्तार आ जाएगा। प्रदेश की चौड़ाई 240 किलोमीटर उत्तर से दक्षिण की ओर, ठीक है, और लंबाई 650 किलोमीटर। ये तो कुछ बहुत ही सरल फैक्ट हैं जिनसे अब आजकल इतने इजी क्वेश्चन भी नहीं आते, लेकिन हमें पता इसलिए होना चाहिए ताकि आपके इजी क्वेश्चन गलत ना हो। अब जो सीमा स्पर्श करने वाले राज्य हैं वहाँ से बात शुरू होगी और ये अपने आप में इंपॉर्टेंट है। तो सबसे छोटा बॉर्डर है हिमाचल और यूपी के बीच में, और सबसे बड़ा बॉर्डर है मध्य प्रदेश और यूपी के बीच में। बाकी अनेकों बॉर्डर हैं, उन सबको देख लेते हैं। दिल्ली हमारा बॉर्डर बनाता है, राजस्थान बनाता है, उत्तराखंड बनाता है, बिहार एंड झारखंड, साथ में छत्तीसगढ़। देखो इस ट्रायंगल में एमपी, झारखंड और छत्तीसगढ़ तीनों बॉर्डर बनाते हैं, ठीक है। राज्य केंद्र शासित, अच्छा एक और बात, ये पहले काउंट करो कि कितने इसमें राज्य हैं। दिल्ली चूंकि केंद्र शासित प्रदेश है तो राज्य में यहाँ से काउंट करेंगे, हरियाणा एक, हिमाचल दो, उत्तराखंड तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, तो ये टोटल एट एट स्टेट्स हैं एंड दिल्ली यानी कि वन यूटी है, यूनियन टेरिटरी, ठीक है। तो इतने हमारे पास यानी कि total nine state and union territory अगर मिला के बात करें जो क्षेत्रफल है वो यूपी से बॉर्डर शेयर करते हैं। और कुछ बातें, राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश संबंधित उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती जिले कौन से हैं, बॉर्डर में कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट्स हैं यूपी के।
ठीक, तो दिल्ली से हमारे गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर, जिसे आप नोएडा भी जानते हैं, ये दोनों बॉर्डर बनाते हैं। ठीक है, अब दिल्ली के बाद छत्तीसगढ़ सोनभद्र बॉर्डर बनाता है, हिमाचल सहारनपुर हमारा जो जिला है वो बॉर्डर बनाता है, झारखंड से सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट है जो कि बॉर्डर बनाता है, राजस्थान से मथुरा आगरा दोनों बॉर्डर बनाते हैं। ठीक है, कुछ और बातें, उत्तराखंड से सटे सात जिले कौन से हैं? तो उत्तराखंड एक प्रदेश है, उससे यूपी के कौन कौन से जिले हैं जो बॉर्डर बनाते हैं? तो बिजनौर, पीलीभीत, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बरेली, रामपुर, मुरादाबाद। अब इसका कोई आप कूट बना लो तो ये आपको आसान याद करना आसान हो जाएगा, या तो इसे आप मैप में देखो तो ज़्यादा आसान हो जाएगा। ठीक है, नेपाल, नेपाल एक फॉरेन लैंड है, उससे लखीमपुर, महाराजगंज, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, पीलीभीत, बहराइच, टोटल सात जिले यहाँ पे भी हैं। ठीक है, और बिहार से भी सात जिले ही बॉर्डर बनाते हैं, चंदौली, गाजीपुर, सोनभद्र, महाराजगंज, बलिया, देवरिया, कुशीनगर। हरियाणा से छः जिले हैं, मथुरा, शामली, सहारनपुर, बागपत, अलीगढ़, गौतम बुद्ध नगर। ठीक है, कुछ और बातें, सबसे अधिक मध्य प्रदेश से मिर्जापुर, सोनभद्र, आगरा, इटावा, जालौन, झांसी, ललितपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट, प्रयागराज। आपको ध्यान देना चाहिए मिर्जापुर में, क्योंकि तुम जानते हो कि चित्रकूट, बांदा, महोबा, ललितपुर, झांसी, जालौन, ये सब तुम्हारे लिए आसान है नोट करना कि ये एमपी से बॉर्डर बनाता है। चलो प्रयागराज भी तुम्हारे लिए आसान है क्योंकि ये रीवा पड़ता है ना, इसलिए। इटावा भी बॉर्डर बनाता है, इस पे फोकस करो। आगरा बॉर्डर बनाता है ग्वालियर से, तो ये तुमको आसान हो जाएगा। सोनभद्र ये बॉर्डर बनाता है छत्तीसगढ़, झारखंड और मध्य प्रदेश तीनों का, तो इसलिए इनको, इन पे ध्यान देंगे जो भूल सकते हैं, तो उनमें मिर्जापुर याद रखना और इटावा याद रखना, बाकी सब तुम्हें याद रहेगा। जालौन भी याद कर सकते हो अगर तुमको भूल सकता है तो। यहाँ पे ग्रीष्म ऋतु मार्च से जून के बीच में होती है, वर्षा ऋतु जून से सितंबर के बीच में होती है और अक्टूबर से फरवरी का महीना शीत ऋतु माना जाता है। ठीक है, एक, एक, एक और फैक्ट यहाँ पे देखेंगे, सोनभद्र जिले के समवर्ती कौन कौन से हैं? तो सोम, सो, सोनभद्र से बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश, यानी कि चार राज्य, फोर स्टेट्स सोनभद्र से अकेले बॉर्डर बनाते हैं। ठीक, और सहारनपुर से तीन, हिमाचल, हरियाणा, उत्तराखंड।
तो ये है उत्तर प्रदेश का मैप, जिसको कि आप आसानी से देख के समझते हुए आराम से बैठ के गिन सकते हो कि कितने कितने डिस्ट्रिक्ट हैं यूपी में और उस कहाँ कहाँ उनकी लोकेशन है, बॉर्डर। ये सोनभद्र याद रखना है क्योंकि इससे बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ और एमपी और एमपी ये चार स्टेट हैं, फोर स्टेट हैं, चार राज्य हैं जिस जो बॉर्डर बनाते हैं। ठीक है, और बातें, यूपी की भौगोलिक सीमाओं संबंधित तथ्य। मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश राज्य तीन ओर से तीन ओर से घेरता है किस यूपी के जिले को? ललितपुर को। यूपी से लगी सबसे लंबी सीमा वाला राज्य एमपी है, सबसे छोटी सीमा वाला राज्य हिमाचल है। आठ सॉरी ग्यारह जिलों को स्पर्श करने वाला राज्य यूपी की ग्यारह जिलों को स्पर्श करने वाला राज्य मध्य प्रदेश है। ठीक है, और यूपी के सबसे कम जिलों यानी कि एकमात्र झांसी को स्पर्श करने वाला जिला है ललितपुर। मतलब यूपी का कौन सा जिला है जो दूसरे किसी यूपी के सबसे कम जिले को स्पर्श करता है तो वो ललितपुर है। और ये फैक्ट अपने आप में दिलचस्प है, इसे याद कर लेंगे। उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां कौन सी हैं? तो गंगा, यमुना, गोमती। गोमती कहाँ से निकलती है? पीलीभीत से। बात करेंगे आगे। रामगंगा, केन, बेतवा, घाघरा, ये प्रमुख नदियां हैं यूपी की। कुछ और बातें, यूपी देश में किन किन चीज़ों में प्रथम स्थान रखता है? प्रथम स्थान किन किन चीज़ों के उत्पादन में रखता है? तो गेहूं, मसूर, कुल खाद्यान्न, कुल सब्जी, समग्र बागवानी, आलू, आम, अमरूद, इन फसलों में उत्तर प्रदेश भारत में सबसे अधिक उत्पादक या उत्पादन करने वाला राज्य है। इसके अलावा आंवला, गन्ना, दूध और मांस। एक क्वेश्चन इधर से आपका बन सकता है, इंपॉर्टेंट है, देख लो, है ना। उत्तर प्रदेश का देश में द्वितीय स्थान किन किन चीज़ों में है? तो यहाँ पे आपको क्या याद रखना है, एक चावल, चीनी, बाजरा, कुल दलहन, ठीक है, तंबाकू उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तूर अरहर इंपॉर्टेंट है, रेपसीड सरसों इंपॉर्टेंट है। तो इतनी चीज़ें हैं जो कि उत्तर प्रदेश इन चीज़ों में नंबर दो पर है। चावल में नंबर दो पर है, चीनी में नंबर दो पर है, गन्ने। यूपी में किन चीज़ों का सबसे बड़े पैमाने पर उत्पादन होता है? तो सर्वाधिक मक्का बहराइच से, सर्वाधिक चना झांसी से, सर्वाधिक चावल यूपी दूसरे स्थान पे है, नंबर एक पर पश्चिम बंगाल है। गेहूं हरदोई सर्वाधिक, सर्वाधिक बाजरे का उत्पादन आगरा, सर्वाधिक ज्वार का उत्पादन बांदा। गन्ना उत्पादन में उत्तर प्रदेश का स्थान प्रथम है, जबकि चीनी उत्पादन में इसका स्थान है दू, दूसरा और नंबर एक पर है महाराष्ट्र। गेहूं, ये ग, ये ये गन्ना और चीनी वाला थोड़ा सा पैराडॉक्स याद रखना, मतलब गन्ने में नंबर एक, चीनी में नंबर दो, चीनी में नंबर एक महाराष्ट्र। गेहूं उत्पादन में यूपी का स्थान है प्रथम, तंबाकू उत्पादन में देश में स्थान है तृतीय। अब यूपी की जनगणना, यूपी की कुल जनसंख्या है इतनी, ये नंबर देख लो, वन डबल नाइन आठ सौ बारह तीन सौ इकतालीस, जिसमें पुरुष हैं और महिलाएं हैं। पुरुषों की आबादी one zero four four eight zero five one zero, nine five three three one eight three one. इसमें एक बात याद रखना कि पुरुषों की आबादी महिलाओं से अधिक है। लिंगानुपात यूपी का है 912, ये इंपॉर्टेंट है। इसका अर्थ होता है कि 1000 पुरुषों के सामने 912 महिलाएं हैं। घनत्व यूपी का है 829, यानी कि प्रति वर्ग किलोमीटर में 829 लोग रहते हैं। दस की वृद्धि दर है 20.2, साक्षरता है 67.7%। अनुसूचित जाति यूपी में है दिस मच, नंबर इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है। हाँ, साक्षरता में जो परसेंटेज होते हैं ये इंपॉर्टेंट है। देखो क्या इंपॉर्टेंट है, ये घनत्व इंपॉर्टेंट है, 10 की वृद्धि दर इंपॉर्टेंट है, साक्षरता इंपॉर्टेंट है, जिसमें पुरुषों की 77, महिलाओं की 57.2। इसको याद कैसे कर सकते हैं, देखो सत्तावन, सड़सठ और सतहत्तर, सत्तावन से 10 अधिक सड़सठ, सड़सठ से 10 अधिक सतहत्तर, ठीक है, इस तरह याद कर सकते हैं, ठीक है। महिला, फिर दोनों को मिलाकर फिर पुरुष, इन तीनों को क्रम से रखोगे तो महिला सत्तावन, दोनों को मिला के सड़सठ और केवल पुरुष की 77 यानी कि 77% जो है वो साक्षरता, साक्षरता दर है। अनुसूचित जाति जनजाति में ऑफकोर्स पुरुष अधिक है, महिला कम है। कि कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति का प्रतिशत, मतलब यूपी में एससी कम्युनिटी के लोग कितने प्रतिशत हैं, तो 20.7%। पेन का कलर हमें चेंज करना चाहिए like this, okay. And ST यानी कि अनुसूचित जनजाति, तो जनजाति की आबादी का कुल प्रतिशत है जीरो दशमलव छः प्रतिशत।
UPSC प्रीलिम्स की जो सर्वश्रेष्ठ टेस्ट सीरीज है, जिसमें 100 पेपर हैं, जिसमें 6000 क्वेश्चन हैं, जिससे 2022 में पूरे 62 क्वेश्चंस आए।
2023 UPSC प्रीलिम्स में पूरे 57 क्वेश्चंस आए एंड UPSC प्रीलिम्स 2024 में 67 क्वेश्चंस आए। आप ऐसे टेस्ट सीरीज को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, इग्नोर नहीं कर सकते, इग्नोर करना अफोर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि अगर प्रीलिम्स फेल हुआ तो साल खराब होगा। इसलिए पहले ही अटेम्प्ट में अगर आप प्रीलिम्स क्वालिफाई करना चाहते हो तो ज्वाइन करो नज 100। पूरे 100 टेस्ट पेपर मिलेंगे आपको और बहुत ही superior fine touch advance level पे आपकी तैयारी होती है यहाँ पे। Thank you so much.
ग्रामीण जनसंख्या नहीं याद करना, राज्य की कुल जनसंख्या में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत पता होना चाहिए। सो दैट इज 77.7%। नगरीय जनसंख्या अर्बन पॉपुलेशन कितना है नहीं याद रखना, परसेंटेज कितना है 22.3। ये चिंताजनक बात है। किसी भी उभरते हुए देश के लिए अर्बन पॉपुलेशन केवल 22 या 23 या 25% होना कम है। यूपी का कितना है 20.03%। ये हमारी सरकारों की बड़ी जिम्मेदारी है। इन चीज़ों पे, इन चीज़ों पे सरकारों को ध्यान देने की आवश्यकता है। और तो सहभागिता दर, कार्य सहभागिता दर यानी कि वर्कर, वर्क पॉपुलेशन रेट कितना है 32.94%। और 0 से 6 आयु प्रतिशत की जनसंख्या नहीं याद करना, लिंगानुपात याद करना है, ठीक है। शिशु लिंगानुपात 902, इसका मतलब भविष्य में 1000 पुरुषों के सामने 902 बालिकाएं रहेंगी, जो कि अपने आप में संख्या कम है, ठीक है। कुछ और बातें, उत्तर प्रदेश धर्म के अनुसार जनसंख्या के प्रतिशत, religious composition of the population. So Hindu की जो प्रतिशत है कुल जनसंख्या में हिंदू का जो प्रतिशत है 79.73, ईसाई का प्रतिशत है जीरो दशमलव, अ, एक आठ। जो किसी धर्म को नहीं मानते, आप उनको एथिस्ट कह सकते हैं, एग्नोस्टिक कह सकते हैं, वो है जीरो दशमलव नौ दो नौ प्रतिशत, ठीक है। मतलब अच्छी खासी पॉपुलेशन जो किसी धर्म को नहीं मानते। मुस्लिम प्रतिशत उत्तर प्रदेश में है 19.26, जैन का प्रतिशत है 0.11, अन्य धर्म का 0.01, सिख धर्म का 0.32, बौद्ध धर्म का 0.1। मतलब जैन से बौद्ध कम है, ये याद रखना। बाकी आपको सिख और मुस्लिम और ईसाई में ज़्यादा डाउट नहीं होगा। हाँ, सिख नंबर 3 पर हैं, ईसाई नंबर 4 पर हैं, जैन नंबर 5 पर हैं, बुद्ध नंबर 6 पर हैं, ठीक है। इससे सावधान रहना जो किसी धर्म को नहीं मानते। अगर ये नंबर आ जाए तो इसको एग्जैक्टली 0.29 आपको याद रखना पड़ेगा, बिकॉज ये नंबर एग्जैक्टली पूछ सकते हैं। ये अपने आप में बड़ी बात है। भारत जैसे धर्म को मानने वाले देश में उत्तर प्रदेश में बड़ी आबादी एक है, करीब 50,000 से अधिक जो किसी धर्म को नहीं मानते, बड़ी बात है।
सर्वाधिक पुरुष साक्षर साक्षर साक्षरता दर कहाँ पर है? गौतम बुद्ध नगर में। न्यूनतम पुरुष साक्षरता है श्रावस्ती में। यही फैक्ट सब इंपॉर्टेंट है। यह टेबल ना आपके एग्जाम के लिए बड़ी काम की है, इसे ध्यान रखना। अच्छा, सर्वाधिक साक्षरता दर टोटल कि, किसकी? तो गौतम बुद्ध नगर की, और न्यूनतम कितनी है? श्रावस्ती की। यानी कि जो पॉपुलेशन में सर्व सर्वाधिक यानी कि हाईएस्ट लिटरेसी रेट है गौतम बुद्ध नगर का, वही पुरुषों के लिए है, और जो मिनिमम है श्रावस्ती के लिए तो वही पुरुषों के लिए मिनिमम है श्रावस्ती के लिए। सरप्राइज है ये कि सर्वाधिक महिला साक्षरता कानपुर नगर में है और न्यूनतम महिला साक्षरता में श्रावस्ती हर तीनों मामलों में नंबर तीन पर यानी कि सबसे नीचे है। और कुछ बातें, ग्रामीण साक्षरता दर जिसमें कि सर्वाधिक औरैया गांव के लोग, औरैया में गांव के लोग पढ़े लिखे हैं और सबसे कम एज यूजुअल श्रावस्ती। ये क्या हो गया श्रावस्ती के लोगों को। जनसंख्या घनत्व, ठीक है, जिले के हिसाब से तो सर्वाधिक घनत्व कहाँ पर है? गाजियाबाद में, बड़ी घनी आबादी है, ठीक, और सबसे कम ललितपुर में है, जंगल ही जंगल है इसलिए। जनसंख्या और जिला, तो सर्वाधिक जनसंख्या है जिले के हिसाब से प्रयागराज, जिसमें गांव को मिलाकर बोली जाती है, और सबसे कम महोबा की जनसंख्या है। सर्वाधिक पुरुष हैं इलाहाबाद यानी कि प्रयागराज में, और सर्वाधिक महिला है यानी कि इलाहाबाद प्रयागराज में। तो ये वाला कॉम्पोजिशन याद रखना, मैक्सिमम और मिनिमम पॉपुलेशन वाला district, maximum Prayagraj, minimum Mahoba, ठीक, ये दो बातें आपको पता रहनी चाहिए। ग्रामीण शिशु लिंगानुपात, तो जो सबसे बढ़िया है वो बलरामपुर का है, और सबसे मिनिमम किसका है? गौतम बुद्ध नगर का। देख लो लिंगानुपात में गौतम बुद्ध नगर कितना पीछे है, क्यों? ये चिंताजनक बात है, ठीक। दो तीन और महत्वपूर्ण बातें यहाँ पे देखेंगे। लिंगानुपात के हिसाब से बेस्ट है जौनपुर का, कारण आप लोग कमेंट करके बताओ क्यों जौनपुर का लिंगानुपात यानी कि सेक्स रेशियो बढ़िया है और सबसे खराब गौतम बुद्ध नगर का है। पढ़ाई लिखाई में अच्छे, काम में बुरे, है ना। देखो कितना बढ़िया पैराडॉक्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। और सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात बलरामपुर का है और न्यूनतम शिशु लिंगानुपात बागपत का है जिले के तौर पर। अनुसूचित जाति की जनसंख्या सबसे अधिक कहाँ पर है? सीतापुर में, और सबसे कम कहाँ पे है? बागपत में। ग्रामीण जनसंख्या सर्वाधिक कहाँ पर है? प्रयागराज में, और सबसे कम कहाँ है? न्यूनतम है। ये तो इजी है भाई, नोएडा में ज़्यादातर अर्बन पॉपुलेशन है। चलिए, जन्म के समय जीवन प्रत्याशा महिला में है 66.7%, पुरुष में है 65.3%, कुल व्यक्ति में 60%। महत्वपूर्ण तथ्य, उत्तर प्रदेश का सब सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला प्रतिशत के हिसाब से कौन सा जिला है? उत्तर है गाजियाबाद।
सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाला जिला सीतापुर, अभी हमने देखा। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति ट्राइब्स कहाँ पे सबसे ज़्यादा है? तो सोनभद्र में। महिला जनसंख्या वाला जिला प्रयागराज। सर्वाधिक अनुसूचित जाति की प्रतिशतता पर कौशाम्बी का नंबर है, परसेंटेज पॉपुलेशन के हिसाब से कौशाम्बी है। उत्तर प्रदेश जनसंख्या संबंधी कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य हमारे सामने हैं, जिनमें कि घनत्व हमने थोड़ी देर बात करी तो सर्वाधिक है गाजियाबाद का, मिनिमम है ललितपुर का। राज्य की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति की प्रतिशत वाला जिला, तो प्रतिशत में कौशाम्बी अभी हमने बात की, न्यूनतम है बागपत, ये भी हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा है। दस की वृद्धि दर के हिसाब से सर्वाधिक वृद्धि दर गौतम बुद्ध नगर में है और सबसे कम वृद्धि दर है कानपुर नगर में। और हाँ, नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत वाला जिला गाजियाबाद, न्यूनतम श्रावस्ती। राज्य की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति की प्रतिशतता वाला जिला सोनभद्र सबसे अधिक, न्यूनतम बागपत। ग्रामीण प्रतिशतता वाला जिला परसेंटेज के हिसाब से सबसे अधिक श्रावस्ती में है, सबसे कम गाजियाबाद में है। ठीक, कुछ और बातें, नगरीय जनसंख्या वाला सर्वाधिक जिला गाजियाबाद और सबसे कम श्रावस्ती। ये बार बार आता है ना, बढ़िया है, इससे आपको याद हो जाएगा। अगर आपको लगता है कि हाँ आपको ज़्यादा तेज़ी से याद हो रहा है, इतना बार बार आने की ज़रूरत नहीं, तो इसे आप टू एक्स कर लो तो तेज़ी से आपका वीडियो ख़त्म हो जाएगा और आपको याद तो है ही, रिवीजन के लिए भी टू एक्स का सहारा लो। अनुसूचित जनजाति वाला जिला सर्वाधिक सोनभद्र और न्यूनतम बागपत, बार बार आएगा, अच्छे से याद हो जाएगा। साक्षरों की संख्या वाला जिला सर्वाधिक साक्षर लोग प्रयागराज में रहते हैं और सबसे कम श्रावस्ती में। ओके, सर्वाधिक जन जनगणना नगर नगर वाला जिला वाराणसी, जनगणना नगर वाला जिला वाराणसी। सर्वाधिक स्लम जनसंख्या मेरठ में। सर्वाधिक व न्यूनतम वैधानिक नगरों की संख्या वाले जिले क्रम से क्रम से कम सॉरी सर्वाधिक व न्यूनतम वैधानिक नगरों की संख्या वाले जिले क्रमशः बदायूं और श्रावस्ती हैं। वैधानिक नगर। तेंदुलकर समिति के हिसाब से गरीब रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाली जो जनसंख्या है वो UP में है 29.43% और 2011 की जनगणना के अनुसार वर्क पॉपुलेशन रेशियो है 32.94%।
कुछ और बातें, उत्तर प्रदेश में भाषा के अनुसार जनसंख्या के प्रतिशत में सबसे अधिक लोग हिंदी पर डिपेंडेंट डिपेंडेंट हैं 94.08%। इसीलिए डेडिकेटेड तौर पर ये इंग्लिश मीडियम का चैनल होने के बावजूद भी हम लोग हिंदी के काफ़ी मैटर लेके आ रहे हैं। और उर्दू पर निर्भरता वाले लोग हैं पाँच दशमलव चार प्रतिशत, पाँच दशमलव चार दो प्रतिशत, पंजाबी जीरो दशमलव दो पाँच प्रतिशत और बंगाली जीरो दशमलव एक दो प्रतिशत लोगों की मेन भाषा है। ठीक है, और कुछ बातें, चिकित्सा और स्वास्थ्य का डेटा पहले देख लेते हैं। होम्योपैथी चिकित्सालय कितने हैं, नहीं याद करना। एलोपैथी चिकित्सालय कितने हैं, नहीं याद करना। आयुर्वेदिक यूनानी वाले नहीं याद करना। उत्तर प्रदेश प्रशासनिक इकाइयाँ तो मंडल कितने हैं, अठारह, याद करना है। जिलों की संख्या है पचहत्तर, पता होना चाहिए। नगर एवं नगर संकुलों की संख्या नौ सौ पंद्रह। ग्राम पंचायतें मार्च 2022 के अंत तक अट्ठावन हज़ार एक सौ नवासी, फाइव एट वन एट नाइन। न्याय पंचायतें कितनी हैं, अब तक अस्तित्व में नहीं हैं 2017 तक का डेटा के हिसाब से। तहसीलें हैं तीन सौ इक्यावन, ये ठीक है, याद रखना है। विकास खंड आठ सौ छब्बीस, नॉट सो इम्पोर्टेंट। कुछ और बातें, नगर पंचायत पाँच सौ छियालीस याद रखना है। नगर पालिका पर, पर, परिषद दो सौ याद याद रखना है। नगर निगम है सत्रह, इंपॉर्टेंट है। कुल टैक्स रेवेन्यू यानी कि कुल सॉरी कुल रेवेन्यू विलेज नहीं याद रखना। आबाद ग्राम नहीं याद रखना। आर्थिक संभाग क्षेत्र हैं चार, ये याद रखना है। हमेशा छोटे नंबर वाले इंपॉर्टेंट होते हैं। जिला केंद्रीय सहकारी बैंक यानी कि डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स, इसको डी सी सी बी, ये हम लोग इकोनॉमी में पढ़ते हैं, पचास, जिसमें कि पैक्स हैं सात हज़ार चार सात हज़ार चार सौ seventy nine, four seven thousand four hundred seventy nine. ठीक है, ये प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटीज़ होती हैं। न्यूज़पेपर में हमेशा इसे पी ए सी एस लिख के आता है, पैक्स। उत्तर प्रदेश ग्राम कृषि एवं ग्राम विकास बैंक यानी कि एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट बैंकों की जो शाखाएं हैं थ्री ट्वेंटी नाइन है। इकोनॉमिक इस तरह के डेटा इंपॉर्टेंट होते हैं, इनको याद रखना। तो डी सी सी बी हैं पचास और पैक्स हैं सात हज़ार चार सौ सेवेंटी नाइन। ठीक है, कुछ और फैक्ट देखते हैं। उत्तर प्रदेश में जन्म के समय जीवन प्रत्याशा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो कहीं से भी शुरू कर सकते हैं, यहाँ शुरू करते हैं। शहरी महिला में है सेवन सिक्सटी नाइन, ग्रामीण महिला ये इंपॉर्टेंट है सिक्सटी फाइव, यानी कि जन्म के समय जीवन प्रत्याशा कुल महिला का है सिक्सटी सिक्स पॉइंट सेवन और ग्रामीण महिला का है सिक्सटी सिक्स पॉइंट नाइन, ये सिक्सटी फाइव पॉइंट नाइन, ये दो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। बाकी इसमें ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, वुमेन से रिलेटेड डेटा ही पूछा जाएगा जब भी पूछा जाएगा।
यूपी में विद्युत की क्या हालत है ज़रा समझते हैं। अब ये नया डेटा है, इसको थोड़ा सा हम फोकस करेंगे। हरदुआगंज ताप विद्युत परियोजना कहाँ पे है? अलीगढ़ में। ये नंबर जहाँ पे इंपॉर्टेंट होगा वहाँ बताएंगे, नहीं तो नहीं। विद्युत की कुल स्थापित क्षमता यूपी में है इकतीस हज़ार पाँच सौ इक्कीस मेगावाट, ये याद रखना। राज्य में राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम कितने हैं, यानी कि थर्मल थर्मल पावर प्लांट हैं आठ, ये इम्पोर्टेंट है। प्रति व्यक्ति विद्युत उपभोग चार सौ एक किलोवाट घंटा, उत्पादन नहीं याद रखना। प्रति व्यक्ति उत्पादन एक सौ बारह, little bit important. Uttar Pradesh राज्य विद्युत परिषद की स्थापना उन्नीस सौ उनसठ, उत्तर प्रदेश विद्युत नियामक आयोग की स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे, सब बेकार है। एकमात्र परमाणु विद्युत केंद्र कहाँ पे है? नरौरा बुलंदशहर में, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और एक दो बातें देखते हैं। यूपी में मंडल व जिले, तो अठारह मंडल हैं और पचहत्तर जिले, इसके बारे में हम बात कर चुके हैं। मेरठ मंडल में छः जिले हैं, नहीं याद रखना नीचे की चीज़ें। लखनऊ मंडल में छः जिले हैं, नीचे की चीज़ें नहीं याद रखना। कानपुर में भी छः जिले हैं, अयोध्या में पाँच जिले हैं, मुरादाबाद में पाँच जिले हैं, वाराणसी में चार जिले हैं, ठीक है। और नीचे कहानी नहीं याद रखना, ऐसे सब डिस्ट्रिक्ट का कोई मतलब नहीं होता। चित्रकूट में चार जिले हैं, आगरा मंडल में चार जिले हैं, अलीगढ़ में चार जिले हैं, प्रयागराज में चार जिले हैं, देवीपाटन में चार जिले हैं, बरेली में चार जिले हैं, फोर डिस्ट्रिक्ट्स, ठीक है। तो इस तरह नाम अगर आपको मंडल के नाम याद है ना उतना काफ़ी है। गोरखपुर में चार, मिर्ज़ापुर में तीन, सहारनपुर में तीन, आजमगढ़ में तीन, झांसी में तीन, बस्ती में तीन, ठीक है। तो ये अपने आप में कुछ मंडलों की बात है, है ना। उत्तर प्रदेश में भारत के तुलनात्मक संकेतक, उत्तर प्रदेश तथा भारत के तुलनात्मक संकेतक, इनकी बात हमें करनी है। तो किन मदों के आधार पर होगा वो यहाँ पे आएगा। यूपी का डेटा यहाँ पे है और भारत यहाँ पे है। तो जो जनगणना का वर्ष है वो दो हज़ार ग्यारह है, आपके बात आपको पता है, उसके बाद अभी कोई जनगणना का डेटा आया नहीं। तो जनसंख्या वृद्धि दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह के दौरान यूपी में बीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत है। इसको बिल्कुल सटीक तौर पर याद रखना जब तक तुम्हारा फाइनल सिलेक्शन ना हो जाए, क्योंकि ये इंटरव्यू के लिए भी इंपॉर्टेंट है। और भारत में सत्रह दशमलव सात प्रतिशत, यानी कि जो भारत का एवरेज है उससे यूपी का ज़्यादा है। और पॉपुलेशन डेंसिटी यानी कि जन घनत्व है आठ सौ उनतीस यूपी का, भारत का है तीन सौ बयासी। नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत यूपी में है तेईस बाईस दशमलव तीन प्रतिशत और इंडिया में है थर्टी वन पॉइंट टू परसेंट। लिंगानुपात यूपी का है नौ सौ बारह और भारत का है नौ सौ तैंतालीस। मतलब ये सारे डेटा इंडिया के एवरेज के हिसाब से यूपी के कम अच्छे हैं। साक्षरता दर प्रतिशत में तो आइए देखते हैं। <clears throat> ये जो बैगनी कलर वाले हैं ये यूपी के हैं और ये नारंगी कलर वाले भारत के हैं। तो कुल व्यक्ति की साक्षरता दर के हिसाब से देखते हैं तो देखो यूपी में कुल है 67.7%, इंडिया का है 73%, यूपी में पुरुषों का है 77.3 और इंडिया में है 80.9। ये डेटा आपको याद रखना है कि भारत में साक्षरता दर है 80.9 पुरुषों का, और कुल साक्षरता दर है भारत में वो 73.0 यानी कि 73%। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट है यूपी में महिला और भारत में महिला, यानी कि 64.6 भारत में महिलाओं का साक्षरता दर है और 57.2 यूपी में महिलाओं का साक्षरता दर है। ठीक है, कुछ और बातें स्त्री का सबसे पहले देख लो। ग्रामीण महिलाओं में साक्षरता दर भारत में है 57.9%, ग्रामीण महिला उत्तर प्रदेश में साक्षरता दर है 53.7%। ये दोनों डेटा आपके काम के हैं, जिसमें सबसे काम का ज़्यादा है वो ये ग्रामीण महिला उत्तर प्रदेश। ठीक, बाकी डेटा आपके काम के नहीं हैं। हाँ, फिर भी देख लेते हैं। भारत में ग्रामीण यूपी में ग्रामीण पॉपुलेशन का पुरुषों में साक्षरता दर है 76.3% और महिलाओं का 77.2%। टोटल पॉपुलेशन ग्रामीण में है 67.8% पॉपुलेशन जो कि साक्षर है ऑल इंडिया वाइज, और यूपी में 65.5%। इधर ये नगरी ऐसे कोई इंपॉर्टेंट नहीं है इसका। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति यानी कि एससी यूपी में है 20.7%, इंडिया में है 16.6%। और अनुसूचित जनजाति यानी कि ट्राइबल पॉपुलेशन यूपी में है 0.6% और भारत में है 8.6%। ठीक है, 8.6%। तो ये दोनों डेटा आपको पता होने चाहिए। और बातें, जन्म दर और मृत्यु दर का कुछ खास डेटा यहाँ पे दिया हुआ है, उसको समझेंगे हम लोग। तो जन्म दर कुल कितना है प्रति हज़ार के हिसाब से, इंडिया में है 19.5, यूपी में है, ये 2020 के हिसाब से डेटा है, 25.1। मृत्यु दर अभी हम टोटल की बात कर रहे हैं, इंडिया में है 6%, यूपी में है 6.5%। ठीक है, इसको एडजस्ट करने के बाद हमारा पता चल जाता है कि 10 साल में कितनी पॉपुलेशन बढ़ रही है। इस तरह से ग्रामीण और अर्बन ऐसे ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। शिशु मृत्यु दर पे थोड़ा हम लोग फोकस करेंगे। ठीक, child mortality all India wise 28 है और यूपी के हिसाब से 38 है। ग्रामीण में 31, इंडिया में, यूपी ग्रामीण में 40। नगरी याद करने की ज़रूरत नहीं है, कभी नहीं पूछा गया, उसमें हम ज़्यादा दिमाग नहीं लगाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट एरिया है वो भौतिक विभाजन की बात करेंगे। एक प्रश्न पिछले सालों में हर बार भौतिक विभाजन से क्वेश्चन आ रहा है। अगर भौतिक विभाजन से नहीं आए तो एग्रीकल्चर डिवीजन से निश्चित आता है। तो हम थोड़ा फोकस करेंगे भौतिक विभाजन, आसान सा एरिया है, एक प्रश्न आपको मिलेगा और वो इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बता दूंगा, तो आपके लिए वो पकड़ना बहुत आसान हो जाएगा। ठीक, चलो सीधे पॉइंट पे बात करते हैं। <clears throat> उत्तर प्रदेश को मुख्यतः तीन प्राकृतिक क्षेत्रों में बांटा गया है, भाबर एवं तराई का प्रदेश, गंगा यमुना का मैदान और दक्षिण का पठारी प्रदेश। तो इस तीन, यहाँ पे इस शब्द पे ध्यान दो, प्राकृतिक प्रदेशों की बात हो रही है अभी, ठीक है, तीन प्राकृतिक प्रदेशों में। अब यहीं से हम डेटा पकड़ना शुरू करेंगे। तो पहला डेटा जो हमारे पास है वो यूपी की स्थिति के बारे में। तो भूगर्भिक दृष्टि से प्राचीन गोंडवाना लैंड इंडिया का पार्ट है, यूपी भी उसी का पार्ट है, कोई अलग से तो होगा नहीं। पठारी भाग वो प्रायद्वीपीय भाग का अंग है। अक्ष, ये हम पहले भी बात कर चुके हैं, दे अक्षांशीय देशांतर, ये सब हम बात कर चुके हैं, ठीक है, आगे बढ़ेंगे। प्राकृतिक प्रदेश, तो भाबर एवं तराई, गंगा यमुना का मैदान, दक्षिण का पठार, ये तीन प्राकृतिक प्रदेश हैं। इस शब्द पे ध्यान रखोगे तो क्वेश्चन नहीं गलत होगा। भाबर क्षेत्र में पर्वतीय भूभाग, कंकड़ पत्थर होते हैं और इसका विस्तार कहाँ है, यही आपका क्वेश्चन बनाएगा। मैंने आपसे बताया था ना, मैं आपको बताऊंगा। ये तीनों में हम ध्यान देंगे कि भाबर तराई क्षेत्र यूपी में कहाँ कहाँ पर है, तो डिस्ट्रिक्ट बिजनौर, सहारनपुर, जितने उत्तर की और पूरब की ओर के जिले हैं, उत्तर पूर्व की ओर, सॉरी उत्तर पश्चिम की ओर जिले हैं, नॉट पूर्व, पश्चिम की ओर वो हैं, तो बिजनौर, सहारनपुर, पीलीभीत, शाहजहाँपुर, लखीमपुर। कितने जिले हुए? एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो ये पांच जिले भाबर क्षेत्र में हमारे यहाँ दिखाई दे रहे हैं फिलहाल। अब बात करेंगे हम तराई क्षेत्र में। बहुत स्पष्ट तौर पर आपको पता होना चाहिए कि तराई क्षेत्र पे कौन-कौन से जिले हैं, तो ये ज़्यादा है, भाबर से ज़्यादा है तराई में, क्योंकि भाबर पर्वत के नीचे का पहला एडजेसेंट एरिया आता है तो उसके बाद तराई आता है। तो जल्दी से देखेंगे, कुशीनगर, देवरिया, महाराजगंज, गोरखपुर, सहारनपुर, सिद्धार्थनगर, बिजनौर, बस्ती, रामपुर, गोंडा, बरेली, पीलीभीत, लखीमपुर, बहराइच। आएगा तो भाबर से ही, ना कि तराई से, ये मैं आपको हिंट दे रहा हूँ। गंगा यमुना के विस्तृत मैदानी प्रदेश। अच्छा एक बात और, आप ये बोल सकते हैं कि जब मैं आपको स्ट्रिक्टली बता रहा हूँ कि कौन इंपॉर्टेंट नहीं है तो मैं उसको पढ़ाता क्यों हूँ ये बताने के बाद। देखो, एक एजुकेटर के तौर पर ये मेरी ड्यूटी है कि मैं आपको सारी चीज़ें बताऊँ, ठीक, और आपकी क्वालिफिकेशन में हेल्प करने के मेंटर के तौर पर मेरी ड्यूटी कि मैं आपको इंपॉर्टेंट बताऊं, ये डिसीजन लेना आपका है, क्योंकि मेंटर की बात गलत हो सकती है कि जिसे मैंने इंपॉर्टेंट नहीं बताया क्वेश्चन वो आ गया, तो वो रिस्क आपको अपने विवेक से, अपने कॉन्शियस से लेना है। बात समझ गए? इसलिए हम आपको बताएंगे तो सारे, लेकिन साथ में इंपॉर्टेंट भी बताएंगे। गंगा यमुना के विस्तृत मैदानी प्रदेश, तो इसको इसके उप उप विभाग हैं तीन, जिसमें गंगा यमुना का ऊपरी मैदान है और मध्य मैदानी प्रदेश है और पूर्वी मैदानी प्रदेश है। इस तरह से गंगा के जो हम विस्तृत मैदान है यूपी में, उसके तीन उप विभाग हैं या उपभाग भी कह सकते हैं। अब पठारी क्षेत्र की प्रदेशों की बात करें तो जिसमें बुंदेलखंड और बघेलखंड के भूभाग हैं। ये तीनों दोनों नाम आपको ज्योग्राफी के हिसाब से याद रखना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं ये। यूपी की जलवायु, रिसेंट में इस पर एक क्वेश्चन आया था, तो यूपी की जलवायु पे हम लोग थोड़ा ध्यान देंगे। <clears throat> चलिए, यूपी की जलवायु की दृष्टि से उपोष्ण कटिबंधी में आता है, ठीक, उपोष्ण कटिबंधी। यहाँ की जलवायु उष्ण कटिबंधी मानसून यानी कि ट्रॉपिकल मानसून, तराई क्षेत्रों में नमी रहती है और दक्षिणी पठारी क्षेत्रों में ग्रीष्म ऋतु में नमी बिल्कुल भी नहीं होती, मतलब बुंदेलखंड एरिया में और बघेलखंड एरिया में नमी नहीं होती। वर्षा, भूभाग और मिट्टी की विशेषताओं के आधार पर उत्तर उत्तर प्रदेश को कितने नौ कृषि जलवायु प्रदेशों में कि यूपी में नौ कृषि जलवायु प्रदेशों की पहचान की जाती है। अब जितने भी हमारे सीरियस अभ्यर्थी हैं वो इस नौ का महत्व जानते हैं। क्यों? ये यूपी में अभी रिसेंट में आया, एक बार पहले प्रीलिम में आया, और जब मेंस ऑब्जेक्टिव होता था तो ये हर बार आता था, इतना इंपॉर्टेंट है। कितने कृषि जलवायु प्रदेश हैं यूपी में? नाइन। नाइन अपने दिमाग में बैठा लो, ठीक है। <clears throat> यूपी जलवायु प्रदेश कौन कौन से हैं? तो आर्द्र एवं उष्ण प्रदेश हैं, साधारण आर्द्र एवं उष्ण प्रदेश हैं। अब इसके अंदर तराई और उत्तर पूर्वी प्रदेश आएंगे और इसमें साधारण आर्द्र में मैदानी क्षेत्र आएंगे। प्रमुख ऋतु में यूपी में कौन है? तो तीनों हैं, ग्रीष्म, वर्षा, शीत। नहीं ध्यान देने की जरूरत है। तापमान उत्तर से दक्षिण की ओर बढ़ता है। कारण देखो, सन इक्वेटर से जितना दूर जाता है तो जब तक वो 23 लैटिट्यूड पे नहीं पहुंचता, चाहे नॉर्थ हो या साउथ, तब तक उसका टेम्परेचर बढ़ता है। फिर जब वो 23 पहुंच जाता है तो उसके बाद जब भी वो उत्तर की ओर चलेगा तो टेम्परेचर घटेगा। अब 23 लैटिट्यूड आपको पता है मध्य प्रदेश से मेनली निकलता है। हम बात यूपी की कर रहे हैं तो जितना भी आप उत्तर की ओर जाओगे यूपी में उतना टेम्परेचर घटेगा, ठीक है। इसीलिए उत्तर से दक्षिण की ओर जाने में तापमान में वृद्धि होती है। ये सिंपल साइंस है। अवधि शीत ऋतु की, तो यह हम पहले बात कर चुके हैं। सब सर्वाधिक ठंडा महीना जनवरी माना जाता है। शीतकालीन चक्रवातों के द्वार के तौर पर यूपी के उत्तर पश्चिम यानी कि नॉर्थ वेस्ट एरिया में सात से दस सेंटीमीटर तक वर्षा प्राप्त होती है। अब आपको पता है कि ये विंटर में जो साइक्लोनिक विंड्स आते हैं मेडिटेरेनियन से, वो इधर झुक जाते हैं, ठीक है, हिमालय को क्रॉस करके और हिमालय के दक्षिण की ओर आते हैं तो झुक जाते हैं और उससे थोड़ी बहुत बरसात होती है। पंजाब, हरियाणा और दिल्ली के एरिया में थोड़ी ज़्यादा बरसात होती है यूपी से सर्दियों में, ठीक। और आइए कुछ और महत्वपूर्ण बातें देखते हैं, फिर और आगे बढ़ेंगे। तो ग्रीष्म ऋतु का प्रमुख जो अवधि है वो मार्च से जून है, तुम जानते हो। गर्मी इतनी लगती होगी कि बताने की ज़रूरत नहीं है। सर्वाधिक तापमान मई एवं जून में रिकॉर्ड किया जाता है और औसत तापमान छत्तीस से उनतालीस डिग्री होता है। पता नहीं किस हिसाब से लिखे हैं, मुझे तो पचास पचास डिग्री की गर्मी लगती थी। फिलहाल हम छत्तीस उनतालीस ही याद रखेंगे। न्यूनतम औसतन औसत तापमान है इक्कीस से तेईस। सर्वाधिक औसत तापमान है बुंदेलखंड क्षेत्र में, ये आप बिल्कुल अपने दिमाग में बैठा लो। आगरा वालों तुम लोग खासतौर से बैठा लो, क्योंकि तुम्हें लगता है आगरा ही सबसे ज़्यादा गर्म है। ओके, अधिकतम झांसी एवं आगरा जिलों में, इसीलिए तुमको लगता है। आगरा के बच्चे जितने हैं सब बताते हैं, और न्यूनतम बरेली जिलों में गर्मी पड़ती है। लू तीव्र गति से चलने वाली पश्चिमी हवाएं होती हैं, ये याद रखना, ठीक है, वेस्टर्लीज होती हैं। और वर्षा ऋतु, वर्षा ऋतु देखो जून के अंतिम सप्ताह में शुरू हो जाता है और अक्टूबर तक होता है। सर्वाधिक वर्षा जुलाई अगस्त में होते हैं और दक्षिण पश्चिम मानसून की बंगाल की खाड़ी वाली जो शाखा है, यानी कि बे ऑफ बंगाल ब्रांच है, उससे उससे हमें अधिकांश वर्षा प्राप्त होती है, जिसमें सबसे ज़्यादा किससे? दक्षिण पश्चिम मानसून से, ठीक है, इसमें सबसे ज़्यादा साउथ वेस्ट मानसून जिसको बोलते हैं। और जुलाई एवं अगस्त के माह में लगभग सिक्सटी परसेंट वर्षा होते हैं और औसतन तापमान वर्षा ऋतु में होता है बत्तीस दशमलव चौंतीस प्रतिशत, चौंतीस डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम पच्चीस डिग्री सेल्सियस, तो काफ़ी स्टेगनेंट टेम्परेचर होता है। कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। यूपी के सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है? सोनभद्र। न्यूनतम वर्षा अलीगढ़। अधिकांश मानसूनी वर्षा कहाँ प्राप्त होते हैं? तो बे ऑफ बंगाल, हाँ, दक्षिण पश्चिम मानसून की बंगाल की खाड़ी शाखा से। उत्तर प्रदेश का वह क्षेत्र जहाँ सर्वाधिक औसत तापमान पाया जाता है बुंदेलखंड में। उत्तर प्रदेश का वह जिला जहाँ सर्वाधिक गर्मी पड़ती है तो झांसी एवं आगरा के बीच में, हाँ, कर्क रेखा से निकटतम स्थिति के कारण बुंदेलखंड में सबसे ज़्यादा गर्मी है, ये ट्वेंटी थ्री के नज़दीक है इसलिए, ठीक है। और शीत ऋतु में उत्तर प्रदेश का तापमान बढ़ता है उत्तर से दक्षिण की ओर। ये सब बातें हम कर चुके हैं। और बातें हम इसमें कुछ जोड़ेंगे, जिसमें यूपी की मिट्टी है, बहुत महत्वपूर्ण एरिया है, यहाँ से भी क्वेश्चन बहुत ही फ्रिक्वेंटली आता है। आइए देखते हैं।
मृदा या मिट्टी पृथ्वी की ऊपरी सतह पर मिलने वाले असंगठित ऊपरी परत हैं जो चट्टानों के विघटन के वियोजन से बनता है। ये सब आप बातें जानते हैं। किसी भी क्षेत्र में मृदा पैतृक यानी कि जो उसके प्राइमरी रॉक्स होते हैं उस पर डिपेंड करती हैं, जलवायु की दशाओं पर डिपेंड करती हैं कि कैसी मिट्टी होगी, वर्षा, तापमान, ढाल की तीव्रता, वनस्पति, समय, दीर्घकालिक अल्पकालिक के आधार पर, और इन सारे फैक्टर पर डिपेंड करते हैं कि मिट्टी कैसी होगी। यूपी की मिट्टी को प्रोफेसर वाडिया कृष्ण कृष्णन एवं मुखर्जी वैज्ञानिक के वैज्ञानिकों के विश्लेषण के आधार पर, पहले तो ये याद रखना है कि किनका क्लासिफिकेशन है। ये दो भागों में विभाजित किया जाता है, गंगा के विशाल मैदान की नूतन एवं उपनूतन मिट्टियाँ और दक्षिण पठार की प्राचीन रवेदार और विंध्यन शैली या बुंदेलखंड की मिट्टियाँ। ठीक, ये दो मेन हो गया, एक दक्षिण का एक गंगा का। आइए बांगर कैसा होता है देखते हैं। तो बांगर जो है वो प्राचीन जलोढ़ होता है, यानी कि मिट्टी जो पानी के साथ बह के आई है उसे जलोढ़ कहते हैं, जो पुराना है उसे प्राचीन कहते हैं। और खादर को नवीन जलोढ़ कहते हैं, यानी कि जो पानी से बह के नई मिट्टी आई है वो, इसको खादर कहते हैं। पहले तो यह अंतर पता चल गया। अब प्रचुरता, इसमें फास्फोरस होता है, चूना होता है, ह्यूमस होता है, और कमी नाइट्रोजन की होती है। देखो भारत के लगभग लगभग सभी क्षेत्रों में छियानवे परसेंट से ज़्यादा ज़मीन में नाइट्रोजन डिफिशियंट है, कमी है, और पोटास की भी कमी होती है। ठीक, अन्य नाम दोमट, मटियार, बलुई दोमट, भूड़, पुरातन जलोढ़ मिट्टी, ये इनके अन्य नाम हैं, ये याद रखना। ऊपर हार मिट्टी उत्तर प्रदेश के पूर्वी भाग में पाई जाती है। कुछ और खादर, तो ये नवीन जलोढ़ होती है, और आजकल जो नई मिट्टी आती है पानी के साथ बह के वो है, ये हल्के रंग वाली छिद्रयुक्त महीन कण होते हैं इसमें। ठीक, और नदी के बहाव से आते हैं, ये हमने पहले देख लिया। इसमें खनिज क्या क्या पाया जाता है ये इंपॉर्टेंट है। चूना, पोटास, मैग्नीशियम, इसमें पोटास पाया जाता है, बांगर में कम था। कमी नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की होती है। इसके अन्य नाम क्या है? तो नूतन जलोढ़, बलुआ, सिल्ट है ना, और मटियार दोमट, ये इसके अन्य नाम हैं।
और यदि आप UPSC Mains की संपूर्ण तैयारी करना चाहते हैं तो आपको ज्वाइन करना चाहिए मेंस 500, जिसके अंतर्गत आपको जीएस के चारों पेपर के लिए पूरे 100 टेस्ट पेपर मिलते हैं। साथ में एसे की प्रैक्टिस के लिए 20 एसे प्रैक्टिस आपको कराए जाएंगे। एसे के लिए आपको वर्कशॉप साथ में मिलेगा। वर्कशॉप में आपको हर एसे की तैयारी के लिए एक डिटेल्ड बैकग्राउंड मिलता है, जिसमें आप एक स्वयं की ट्रेनिंग करते हो, वो केवल लेक्चर नहीं होता। और जीएस के आंसर राइटिंग के लिए प्रत्येक पेपर के साथ आपको मिलते हैं सिनॉप्सिस, और इस सिनॉप्सिस की हेल्प से आप तैयारी कर सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को स्ट्रेंथन कर सकते हैं। गहराई से तैयारी कीजिए। Thank you.
कुछ और बातें, उत्तर प्रदेश की प्रमुख मिट्टियाँ आराम से देखिए, लाल एवं पीली। अब ये क्यों, ये टेबल क्यों इंपॉर्टेंट है ये वाले, कि किस तरह की मिट्टियाँ यूपी में पाई जाती हैं, कैसे एलिमिनेट करोगे जब तक ये नहीं पता होगा। ठीक, लवण प्रभावित तराई, लाल मृदा, पर्वतीय, जलोढ़, कैल्शियम, मध्यम काली और मिश्रित लाल मिट्टी हैं। ठीक है, कुछ और फैक्ट यहाँ देख लेते हैं। हाँ, उत्तर प्रदेश में क्षेत्रवार अपरदन के किस तरह से प्रकार हैं, तो अवनालिका अपरदन प्रभावी है पश्चिम क्षेत्र में, वायु अपरदन पश्चिमी क्षेत्र में है, रिल अपरदन, जलीय अपरदन ये दक्षिण क्षेत्र में है, जलीय अपरदन एवं परत अपरदन विशेष रूप से प्रभावी हैं पूर्वी क्षेत्रों में और उत्तर में परत अपरदन। ये अपरदन के कुछ प्रकार हो गए। इंपॉर्टेंट फैक्ट हम यहाँ पे देख चुके हैं। वायु अपरदन सर, सर, सर्वाधिक कहाँ पे होता है, तो मथुरा आगरा क्षेत्र में होता है। जलीय अपरदन सर्वाधिक हिमालय हिमालय का तराई क्षेत्र में होता है। टर्सरी मिट्टी शिवालिक क्षेत्र में पाई जाती है। जल प्लावित नदी के किनारे में पाई जाने वाली मिट्टी को ढूह मृदा के नाम से जाना जाता है। बुंदेलखंड में रेगुर, करोल, कपासी आदि मृदा पाई जाती हैं। उत्तर प्रदेश में दोमट एवं बलुई मिट्टी का क्षेत्र कहाँ है, तो सिकटा, करियाल, धनका। उत्तर प्रदेश के पठार की मिट्टियों को कहते हैं बुंदेलखंडी मिट्टी, और वायु अपरदन उत्तर प्रदेश में मथुरा आगरा में सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, यूपी की नदियाँ। अच्छा, एक और बात मैं आपको बताना चाहता हूँ। पहले हम लोग सोच रहे थे कि दो बड़े बड़े वीडियोस बना के ये पूरा कवर कर दिया जाए, लेकिन जैसा हम बच्चों का फीडबैक देख रहे हैं, नॉर्मली वो एक घंटे चालीस पचास मिनट या कभी डेढ़ घंटे, कभी एक घंटे बीस मिनट, ज़्यादातर बच्चे इतना वीडियो देखते हैं और इसके बाद उसे कल के लिए डाल देते हैं और फिर उन्हें सर्च करने में चीज़ों में दिक्कत आ रही। तो हमने ये सोचा कि इस पार्ट को हम लोग एक घंटे या एक घंटे दस मिनट से ज़्यादा बड़ा नहीं बनाएंगे। तो इसमें हमें टोटल टाइम कितना लगेगा यूपी को कवर करने में, अप्रॉक्सीमेट सिक्स आवर, छः घंटे के करीब करीब पूरा टाइम लगेगा। मतलब हम ये मान के चलते हैं कि हम इसे फाइव पार्ट में करेंगे। ठीक है, उत्तर प्रदेश स्पेशल यूपी पीसीएस के लिए हम फाइव पार्ट में करेंगे, तो यानी कि करीब एक एक घंटे के या सवा घंटे के अप्रॉक्सीमेट इतने बड़े वीडियोस आएंगे बस। ठीक, चलो यूपी की नदियाँ। तो नदियों के उद्गम के स्रोत पर उत्तर प्रदेश की नदियों को तीन भागों में विभाजित किया जाता है, जिसमें हिमालय से आने वाली नदियाँ, गंगा के मैदान से निकलने वाली नदियाँ और प्रायद्वीपीय पठार से निकलने वाली नदियाँ। गंगा और यमुना दो यूपी की सबसे बड़ी नदियां हैं। इनका बहाव हिमालय से चलता है, फिर दक्षिण की ओर विंध्याचल द्वार निर्धारित है, जिसमें उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियों में घाघरा, गोमती, चंबल, सोन, कर्मनाशा, चंद्रप्रभा, चंद्रप्रभा, रिहंद, बेलन और धासन उल्लेखनीय है। इन्हीं से हर साल एक क्वेश्चन आता है। चलो अब हम देखते हैं हिमालय के पर्वत से आने वाली नदियां गंगा, घाघरा, रामगंगा, यमुना। ठीक, ये गंडक और राप्ती, इतनी नदियां हिमालय से निकलती हैं। मैदानी भाग से गोमती, वरुण, सई, पांडव, ईशान। ये तुम्हें देखने में आसान लगता होगा, लेकिन अगर UP UP पीसीएस में पूछ लिया जाए कि मैदानी भागों से निकलने वाली कौन नदियां हैं और सब में मिला के चार पांच ऑप्शन बना दिया जाए, चार ऑप्शन बना दिया जाए तो फंस जाओगे। खासतौर से जो मल्टीपल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन होते हैं उनमें, और मिलान करने वाले आ गए तो और ज़्यादा, इसलिए इसे मार्क करो इम्पोर्टेंट।
ये है बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। गोमती, वरुणा, सई, पांडव और ईशान ईसन जो हैं ये मैदानी भाग वाली नदियां हैं। और हिमालय के पर्वत से कौन कौन सी नदियां निकलती हैं, तो आप देखते हैं कि ये गंगा है। फिर इसको सबसे पहले, अच्छा देखो एक और बात, गंगा का बहाव कैसा है, ऐसा इस डायरेक्शन में है, ठीक। तो कौन सा राइट और कौन सा लेफ्ट पड़ेगा, तो जिस जिधर बहाव उधर अपना मुंह करके देखोगे तो ये राइट पड़ेगा और ये लेफ्ट पड़ेगा, ठीक है। तो हमको देखना है कि कौन कौन से राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं, यानी कि गंगा को कौन कौन से दाहिने साइड से जुड़ती हैं। तो यमुना गंगा को जुड़ती है दाहिने साइड से, टोंस और सोन ये तीन प्रमुख नदियां हैं। और बाएं हाथ यानी कि लेफ्ट साइड से कौन कौन सी नदियां गंगा में जुड़ती हैं, तो रामगंगा ये बरेली के आसपास से पास होती है, गोमती लखनऊ के आसपास निकलती है, देन घाघरा, गंडक, कोसी ये नदियां हैं, ठीक है, जो कि गंगा को मिलते हैं। इसके अलावा उत्तरी किनारे से मिलने वाली नदियां रामगंगा, गोमती, घाघर, गंडक, कोसी और बागमती हैं। ये नाम नहीं वहाँ पे नहीं दिया, यहाँ पे लिखा है बागमती, याद रखना कि ये नॉर्थ साइड से यानी कि उत्तरी साइड से या लेफ्ट साइड से मिलने वाली नदियां हैं, बाएं साइड से, ठीक है। दक्षिणी साइड से राइटवर्ड राइट साइड से मिलने वाली नदियां कौन सी हैं, तो जिसमें कि हैं यमुना, टोंस और सोन प्रमुख नदियां हैं। कुछ और बातें, प्रायद्वीपीय पठार से निकलने वाली नदियां, तो जरा इनको देखो। केन जो कि फतेहपुर और बांदा के आसपास के क्षेत्र में यमुना से मिलते हैं, बेतवा, चंबल, रिहंद, कन्हार, टोंस, सोन ये प्रमुख प्रायद्वीपीय नदियां हैं। जरा देखते हैं और कुछ बातें। यूपी की गंगा यूपी की नदियों में गंगा नदी से संबंधित विशेष तथ्य। गंगा को उद्गम स्थान है हिम, गंगोत्री हिमनद, गोमुख, और उद्गम स्थान पर मुख्य धारा का नाम है भागीरथी। संयुक्त धारा भागीरथी और अलकनंदा देवप्रयाग देवप्रयाग में मिलते हैं, तब ये तब ये यहाँ से गंगा कहलाते हैं। एक और बात कैसे याद रखेंगे कि अलकनंदा को कौन सी नदी कहाँ पर मिलती है, तो अलकनंदा एक कॉमन रिवर है, उसमें भागीरथी मिलती है, तो हम इसे कह सकते हैं क्या कि देवप्रयाग में अलकनंदा से मिलती है, इसलिए भादेव ऐसा कुछ नाम दे सकते हैं, भादेव, ठीक है, भादेव अलकनंदा मिलते हैं ना, भ आ देव, भादेव। और गंगा नदी का विस्तार उत्तराखंड, यूपी, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, पांच मेन राज्यों से निकलती है, ये याद रखना। डेल्टा बंगाल की खाड़ी में बनता है। लंबाई 1450 किलोमीटर है, सबसे ज़्यादा लंबाई इसकी यूपी में है। और इसमें तटीय शहर कौन से हैं, ये आपका क्वेश्चन वाले एरिया जहाँ से प्रश्न आएगा, निश्चित आता है यहाँ से। फर्रुखाबाद, कन्नौज, कानपुर, वाराणसी, प्रयागराज, मिर्जापुर, गाजीपुर। मैं आपको एक, एक, एक चुनौती देता हूँ, इन शहरों में से कौन कौन से गंगा के उत्तर में बसे हुए शहर हैं, बताओ।
आइए और चीज़ें देखते हैं राप्ती के बारे में। राप्ती का उद्गम स्थल है रुकूम, ठीक, उद्गम स्थल रुकूम, कहाँ पर? कोट, नेपाल। प्रमुख सहायक नदी इसकी है रोहिणी। इसकी, इसकी, इसका संगम बनता है घाघरा से, कहाँ पर? बरहज नामक स्थान देवरिया जिले में। याद रखना देवरिया बहुत स्पष्ट तौर पर पता होना चाहिए कि राक, राप्ती का घाघरा नदी के साथ संगम कहाँ पे बनता है? देवरिया जिले में। और टोंस नदी में देख लेते हैं तो टोंस का उद्गम स्थान है, या पहले घाघरा को निपटा लें। आओ अभी हमने घाघरा की बात की तो पहले घाघरा को निपटा लेते हैं। तो घाघरा का जो उद्गम स्थल है वो मापचा चुंगो हिमनद तिब्बत में है, याद रखना। सहायक नदियाँ किसकी? घाघरा की, करनाली, सिख, टीला, सेटी, बेरी, राप्ती, छोटी गंडक, इंपॉर्टेंट है। अन्य नाम इसको सरयू कहते हैं, घाघरा को सरयू भी कहते हैं, अयोध्या वाला सरयू, इसलिए इंपॉर्टेंट तो है। गंगा नदी से ये छपरा में मिलती है, छपरा बिहार में स्थित है। और शारदा नदी ये कुमाऊं हिमालय के मिलाम नामक हिमनद ग्लेशियर से निकलती है, पीलीभीत और नेपाल के बीच में बॉर्डर बनाती हुई ये मैदान में प्रवेश करती है ब्रह्मतल, ब्रह्मदेव स्थल पर, ठीक है। इसके अलावा प्रारंभिक नाम इसको काली गंगा या गौरी गंगा भी कहते हैं। फाइन, शारदा को काली गंगा या गौरी गंगा भी कहते हैं। इसमें कुछ विशेषता है कि ये सांप की भांति टेढ़े मेढ़े मार्ग से होकर चलती है, विसर्पाकार, मिएंडरिंग करती है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है। और संगम इसे बनाती घाघरा नदी के साथ बहराम घाट के पास, ठीक। तो घाघरा नदी शारदा नदी के साथ कहाँ पे संगम बनाती है? बहराम घाट के पास। यही आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके दो, इन दोनों को जोड़ो कहाँ पर? यहाँ पर। चलेगा। कुछ और बातें इधर हमारा कुछ काम का बचा है, आएंगे। पहले पहले कुछ और बातें। यमुना, यमुना को टोन्स पहले करते हैं। टोन्स आओ, तो टोन्स का उद्गम स्थान है तर्माकुंड। इसकी प्रमुख सहायक नदी है बेलन। कैमूर श्रेणी से निकलती है, यही आपका इंपॉर्टेंट फैक्ट बनता है याद करने वाला। और ये संगम बनाती है गंगा नदी पर सिरसा प्रयागराज, इलाहाबाद में सिरसा नामक जगह है वहाँ पर। इसके अलावा यमुना, यमुना नदी यमुनोत्री पश्चिम ढाल बंदर पूंछ पर निकलता है। ये UPSC में पूछा जा चुका है बंदर पूंछ, ठीक है, और UPPSC में भी पूछा जा चुका है। अपवाह तंत्र में उत्तराखंड पहुंचती है, फिर हिमाचल प्रदेश पहुंचती है, हरियाणा पहुंचती है, दिल्ली पहुंचती है, फिर UP, ठीक है। इसमें आप हिमाचल याद रखो, हरियाणा याद रखो, दिल्ली तो आपको पता ही है कि दिल्ली में यमुना बहुत गंदी है। सहायक नदियों के संगम कौन से हैं? तो चंबल जुड़ती है यमुना से इटावा में, बेतवा जुड़ती है यमुना से हमीरपुर में, केन जुड़ती है बांदा के भोजहा के पास, ठीक है, यहीं से बांदा और फतेहपुर डिस्ट्रिक्ट का बॉर्डर बनता है।
इसके प्रमुख किनारे स्थित नगर कौन से हैं? तो यमुना के किनारे हैं मथुरा, कृष्ण जी वाला मथुरा, वृंदावन कृष्ण जी वाला और आगरा ताजमहल वाला, इटावा मुलायम सिंह वाला, कालपी पता नहीं किसी वाला, हमीरपुर ये भी किसी वाला और कौशाम्बी बुद्ध वाला। तो इस तरह से ये प्रमुख नहर हैं, नगर हैं जो कि यमुना के किनारे स्थित हैं। इनमें आपको याद रखना है कौन सा उत्तरी साइड है, कौन सा दक्षिणी साइड है। ठीक है, झांसी जिले के पास प्रमुख बांध है पथरई बांध, जो पथरई और सुखनाई नदी पर स्थित है, और परीक्षा बांध बेतवा नदी पर है और सुकमा डुकमा बेतवा नदी पर है। ये प्रमुख बांध हैं, इम्पॉर्टेंट हैं, इससे क्वेश्चन आ चुका है, इसलिए इसको अलग से दिया जाना बहुत ही तर्कसंगत है। कुछ और, बेतवा नदी और केन नदी के बारे में समझते हैं। तो बेतवा नदी का उद्गम है कुमरा गांव, रायसेन, मध्य प्रदेश। रायसेन और किस चीज़ के लिए फेमस है, कमेंट करके बताओ। क्या भीमबेटका की गुफाएं? I don't know, आप पता करके बताओ। सांस्कृतिक नाम इसका वेत्रवती है। प्रमुख बांध इसमें राजघाट बांध है और रानी लक्ष्मीबाई सागर, राजघाट बांध पर जो डैम बनता है उसको रानी लक्ष्मीबाई सागर भी कहते हैं। केन नदी कैमूर की पहाड़ियों से निकलता है, ये इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल पॉइंट है। इसका उपनाम है कर्णवती और संगम बनाती है ये भोजहा बांदा डिस्ट्रिक्ट में यमुना नदी पर। ठीक है, और कुछ चंबल, तो चंबल का उद्गम स्थान है जानापाव पहाड़ी, महू, मध्य प्रदेश में, और ये बांध बनाती है यमुना से, कहाँ? इटावा जिले में, इंपॉर्टेंट है। इसमें अवनालिका अपरदन फेमस है बीहड़ों के लिए। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है इसका चंबल पर। प्रमुख बांध तो गांधी सागर बांध, राणा सागर बांध, जवाहर सागर बांध। ठीक, चंबल की सहायक नदियां कौन सी? काली, सिंध नॉट सिंधु, बनास और पार्वती, ये चार चंबल की सहायक नदियां हैं, इंपॉर्टेंट है। प्रमुख बांध जो कि उत्तर प्रदेश में है, मिर्जापुर में जिरगो, जिरगो नदी पर, अहरौरा गराई नदी पर, मेजा बेलन नदी पर, अदवा अदवा नदी पर, सिरसी बाखेर नदी पर। तो जिनमें आपको कहाँ ध्यान देना है, इस पर नहीं ध्यान देना क्योंकि सेम नाम है, इसमें अलग अलग है, इस पर ध्यान देना है, इस पर ध्यान देना है मेजा बेलन पर, अदवा अदवा पे है इसको नहीं ध्यान देना, और सिरसी बखेर पे है इसको, इसको याद ध्यान देना है। ललितपुर में बहुत सारे डैम हैं, तो जैमिनी जैमिनी पर नहीं याद रखेंगे, रोहिणी रोहिणी पर है नहीं याद रखेंगे, सहजात सहजात पर है नहीं याद रखेंगे, गोविंद सागर सहजात नदी पर है याद रखेंगे।
सजनाम, सजनाम नदी पर नहीं याद रखेंगे, राजघाट बेतवा नदी पर है, इसे भी याद रखेंगे, ये दो याद रखेंगे इसमें ललितपुर में, ठीक है। बाकी याद रखना कि जैमिनी, रोहिणी, सहजाद और सजनाम, गोविंद सागर, राजघाट, ये सभी ललितपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित डैम हैं, बांध हैं, ठीक। अन्य प्रमुख बांध कन्हार सोनभद्र में है, याद रखेंगे चूँकि अलग अलग नाम है, क्वेश्चन तभी बनता है जब ये नाम अलग अलग हों। मूसाखंड चंदौली कर्मनासा नदी पर, इसे भी याद रखेंगे। मौदहा हमीरपुर बिरमा नदी पर है, इसे भी याद रखेंगे। सलारपुर महोबा में कदरिया नदी पर है सलारपुर डैम, याद रखेंगे। चंद्रप्रभा चकिया चंदौली जिसको आप बोलते हैं, ये चंद्रप्रभा नदी पर है, not so important. Garhwa Chitrakoot में है, ये याद, याद ध्यान देंगे। चंद्रप्रभा चंदौली पे ये याद रखेंगे बस, ठीक है। और कुछ बातें जिसमें कि गंडक परियोजना से लाभान्वित होने वाले कौन-कौन से जिले हैं, तो गोरखपुर, महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, ये गंडक परियोजना से लाभ पाने वाले जिले हैं। प्रमुख नदी घाटी परियोजनाएं हम देखते हैं जो कि मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट हैं, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं हैं। तो इन, इनमें से राजघाट परियोजना जो कि यूपी और मध्य प्रदेश के संयुक्त है, संयुक्त प्रयास से बना है बेतवा नदी पर, राजघाट बेतवा नदी यूपीएमपी, राजघाट बेतवा नदी यूपीएमपी। गोविंद बल्लभ सागर पिपरी सोनभद्र पर, ठीक है। गंडक, गंडक परियोजना यूपी एवं नेपाल के सहयोग से है और वाल्मीकि नगर के निकट स्थित है, ठीक है। Gandak UP Nepal Valmiki, Gandak UP Nepal Valmiki. Ramganga परियोजना बिजनौर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और गोकुल बैराज परियोजना मथुरा में है, यमुना नदी पर, और पीने के पानी के लिए है, ठीक है। तो ये हमारे महत्वपूर्ण यहाँ पे डैम हमने कवर किए। उत्तर प्रदेश की प्रमुख विद्युत परियोजनाएं कौन-कौन सी हैं, तो कुल संस्था संस्थापित क्षमता इसकी है इकतीस हज़ार पाँच सौ इक्कीस दशमलव तीन पाँच मेगावाट। तापीय ऊर्जा से पच्चीस हज़ार, जल विद्युत से केवल पाँच सौ, नवीकरणीय ऊर्जा से ऊर्जा से पाँच हज़ार और परमाणु ऊर्जा से केवल चार सौ चालीस। तो इन चार में बात करें तो नंबर एक पर है तापीय ऊर्जा, नंबर दो पर है नवीकरणीय ऊर्जा, नंबर तीन पर है जल विद्युत और नंबर चार पर है परमाणु। तुम्हें कंफ्यूजन होगा परमाणु और जल विद्युत पे, तो याद रखना सबसे कम है परमाणु इन चार में, ठीक है, जो यहाँ पे नाम दिए हुए हैं। सिंगरौली सोनभद्र में तो रिहंद नदी है यहाँ पे, यहाँ पे आ, सोनभद्र में, और राष्ट्रीय विद्युत निगम यानी कि एनटीपीसी द्वारा उत्तर प्रदेश में स्थापित संयंत्र दादरी गौतम बुद्ध नगर, टाडा अम्बेडकर नगर में, ऊंचाहार रायबरेली में, और यह गै, गैस आधारित दादरी गैस कोयला और ये शेष अन्य कोयला आधारित हैं। तो कौन कौन सा गैस आधारित है? तो दादरी वाला जो गैस आधारित भी है और औरैया वाला गैस आधारित भी है, बाकी कोयले आधारित हैं। गैस और कोयला का डिस्टिंक्शन आपको पता होना चाहिए।
यदि आप UPSC प्रीलिम्स फर्स्ट टाइम में क्लियर करना चाहते हैं तो आपको टॉपिक वाइज एमसीक्यू सॉल्व करना चाहिए। बहुविकल्पी प्रश्न जो अध्यायवार होते हैं उनको सॉल्व करना चाहिए। उसको सॉल्व करने के लिए कॉन्सेप्चुअल ias लेके आए हैं नज हंड्रेड। नज हंड्रेड में आपको टॉपिक वाइज हंड्रेड पेपर्स मिलते हैं जो कि प्रीलिम्स 2025 को ध्यान में रखते हुए बनाए गए हैं। इसके अलावा इसमें आपको अप्रॉक्सीमेट 6000 क्वेश्चन की प्रैक्टिस करने के लिए मिलेंगे। पूरे 100 पेपर होंगे, जिसमें कई पेपर होंगे जिनमें पूरे पूरे 100 क्वेश्चंस होंगे, बाकी सभी में 50 प्रश्न होंगे। टॉपिक वाइज हैं, आपका कोई भी एरिया छूटेगा नहीं, गहराई से आपकी तैयारी होगी। जो क्वेश्चंस का स्टैंडर्ड है that is even superior to UPSC level. तो आप लोग यूपीएससी प्री में अगर अपना समय ज़्यादा नहीं बर्बाद करना चाहते और पहले ही अटेम्प्ट में प्रीलिम्स क्वालिफाई करना चाहते हैं तो ज्वाइन कीजिए नज हंड्रेड।
बाकी सभी कोयला आधारित हैं तो वो हमारे लिए आसान हो जाता है। और अनपरा कहाँ पे? सोनभद्र में। ये ताप विद्युत निर्माणाधीन है इसलिए इंपॉर्टेंट है। हरदुआजगंज अलीगढ़ में, ओबरा सोनभद्र इंपॉर्टेंट है। जवाहरपुर एटा इंपॉर्टेंट है। पनकी कानपुर इजी है। परीक्षा झांसी ये एक बार क्वेश्चन में पूछा जा चुका है, दोबारा भी आ सकता है, ठीक है। अनपरा पुराना है, अब नहीं पूछेंगे। परीक्षा झांसी में इंपॉर्टेंट है और हरदुआगंज अलीगढ़ में इंपॉर्टेंट है और जवाहरपुर एटा में इंपॉर्टेंट है। ये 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 चार आप ध्यान दे लो। ओके, कुछ महत्वपूर्ण तथ्य और देखते हैं। उत्तर प्रदेश का एकमात्र परमाणु एकमात्र परमाणु नरौरे नरौरा बुलंदशहर में। मेजर ताप विद्युत संयंत्र संयुक्त परियोजना है किसकी? एनटीपीसी UP राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड। ओबरा ताप विद्युत संयंत्र का निर्माण प्रारंभ हुआ रूस के सहयोग से 1967 में। रसिया इंपॉर्टेंट है ओबरा के लिए, ठीक है। रेणुकूट स्थित हिंडाल्को एल्यूमिनियम संयंत्र को विद्युत की आपूर्ति होती है रिहंद परियोजना से, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो फर्स्ट पार्ट में हम यहाँ पे इसे समाप्त करेंगे। पूरे पांच पार्ट आएंगे, मैं आपको फिर से बता देता हूँ, पांच पार्ट। ये फर्स्ट था और नेक्स्ट में हम वन एवं वनस्पतियाँ, प्राकृतिक वनस्पतियाँ यूपी के वो सभी कुछ करेंगे। अभी इस सेशन को यहाँ समाप्त करते हैं, ठीक है। और हाँ, दी कॉन्सेप्चुअल क्लासेस नाम का ऐप डाउनलोड कर लो। कहाँ से? प्ले स्टोर से। दी कॉन्सेप्चुअल क्लासेस, इसमें UPSC सी सैट की फ्री टेस्ट सीरीज सभी को दी जा रही है, ठीक है। Thank you.